नमस्कार दोस्तों, अभी हम इस वीडियो में आप लोग को सामाजिक विज्ञान के 50 वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं। अगर आप लोग इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को याद कर लेते हो तो आपके फाइनल एग्जाम में ना 80 में 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये हमारी गारंटी है, ठीक है ना। बस एक एक को याद कर लेना, बहुत वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। मैं ज़्यादा टाइम नहीं आपका बर्बाद करूँगा, मैं वीडियो डायरेक्ट स्टार्ट कर देता हूँ और एक एक क्वेश्चन बताता हूँ, आप लोग याद कर लीजिए। और आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ऐसे ही आपको मैं सारा विषय का वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? बाबू बोल्शेविक क्रांति उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुई थी, नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। तो याद रखना बी नंबर आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखना परीक्षा में कौन नंबर में दिया है, आप वही नंबर वाला टिक लगा देना, ओके। तो आंसर पहला का बी नंबर मिल जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, आंसर भी मैं दे चुका हूँ ताकि किसी को PDF की जरूरत है तो ले सके। इसका PDF जिसको भी लेना है हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, WhatsApp Group को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? बाबू हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? पुर्तगाली थे, यानी कि आंसर आपका मिल जाएगा सी नंबर। हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? पुर्तगाली थे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? तो सितंबर 1920, सितंबर 1920 कलकत्ता। क्या होगा आंसर आपका? तीसरा का ए नंबर मिल जाएगा ना, तो याद रखना तीसरा का सही उत्तर आपका ए नंबर मिल जाएगा। अगला आपका चौथा नंबर क्वेश्चन, ये बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन एग्जाम में आता है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने किया था? तो 1925 ईस्वी में के बी हेडगेवार ने किया था, इसे आप लोग को याद रखना है। 1925 ईस्वी में के बी हेडगेवार ने किया था। चार का आंसर आपका बी नंबर मिल जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन है, इंग्लैंड में सभी स्त्री इंग्लैंड में सभी स्त्री एवं पुरुषों को वयस्क मताधिकार कब प्राप्त हुआ था? तो 1918 ईस्वी में। बहुत लोग बहुत लोग इसका आंसर उन्नीस सौ अड़तीस, अठारह सौ अड़तीस देते हैं, लेकिन इसका आंसर क्या होना चाहिए? सी नंबर होना चाहिए। मैं जो बताऊंगा वो सटीक आंसर बताऊंगा, उसे आप लोगों को याद कर लेना है, ठीक है ना। अगला हमारा क्वेश्चन है छः नंबर कि छः नंबर क्वेश्चन है, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया था? तो क्या आपका मध्यम वर्ग हो जाएगा ना, आंसर क्या मिल जाएगा आपका? मध्यम वर्ग हो जाएगा, ओके, याद रखना। आंसर आपका डी नंबर मिल जाएगा छः का। सात नंबर क्वेश्चन है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? रेशम मार्ग। आंसर क्या हो जाएगा? रेशम मार्ग, बी नंबर वाला मिल जाएगा सात का। सात का आंसर क्या मिल जाएगा? बी नंबर वाला मिल जाएगा, याद रखना। आठ नंबर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्थिक संकट के कारण यूरोप में कौन सी नई शासन प्रणाली का उदय हुआ? फांसी फांसीवादी शासन प्रणाली। क्या होगा? फांसीवादी शासन प्रणाली, जो सी नंबर में दिया ना वही आपका सही उत्तर होगा, इसे याद रखना। अगर आपका क्वेश्चन है, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो आपका चूना पत्थर हो जाएगा बाबू, क्या हो जाएगा? चूना पत्थर। ऑप्शन नंबर ए नौ का सही उत्तर हो जाएगा, यही टिक लगा ना ऑप्शन में देखकर। अगला आपका क्वेश्चन है, सासाराम नगर का विकास हुआ तो बाबू सासाराम नगर का विकास ना मतलब मध्य युग में हुआ था। कब हुआ था? मध्य युग में, प्राचीन युग में नहीं, मध्य युग में। इसका भी आंसर आपका ए ही टिक होगा और यही टिक लगाना है। और अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर कि ऊंचा ऊंच प्रदर्शन के लिए हैच्यूर विधि का विकास किसने किया था? लेहमान ने किया था। किसने किया था? लेहमान ने किया था। ग्यारह का आंसर आप लोग को याद रखना है, बी नंबर सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारा है बारह नंबर, मंदार हिल किस जिला में स्थित है? बांका जिला में स्थित है ना। क्या पर है? तो बांका जिला, यहाँ पर हमारा सी नंबर आंसर बन जाएगा बारह का। ओके, अब देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? ये पटना नगर में स्थित है, पटना बिहार राज्य की राजधानी पटना में स्थित है। यहाँ पर हमारा डी नंबर आंसर मिल जाएगा तीस का। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन है, फल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? ये पश्चिम बंगाल में स्थित है, आप लोग को याद रखना है। बी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन बाबू, भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? बाबू भोपाल में एक रासायनिक दुर्घटना हुआ था, आप सभी को पता होगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था और ये गैस बहुत ही खतरनाक था, बहुत मतलब कि ज़्यादा लोगों को जान लिया था उन्नीस सौ चौरासी पचासी के आसपास, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत। देखो गैर पारंपरिक स्रोत मतलब कि डी नंबर वाला होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये ज़्यादा प्रदूषण फैलाता है, ठीक है ना। अगर ये खत्म तो हम लोग भी खत्म समझ लेते तो, तो हमारा सौर ऊर्जा हो जाएगा आंसर डी नंबर सोलह का, ये गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो ये पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है। जो प्राकृतिक गैस होता है ना वो हमारा पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है। यहाँ पर आपका सत्रह का आंसर बी नंबर मिल जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस स्थल पर, भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? तो आपका हो जाएगा तारापुर। क्या हो जाएगा? तारापुर हो जाएगा। इसे आप लोग को याद करना है। तारापुर कहाँ पर है बाबू? तारापुर महाराष्ट्र में है। आंसर आपका डी नंबर मिल जाएगा तारापुर, याद रखना, जो महाराष्ट्र में स्थित है। ओके, याद रखना। अगला आपका क्वेश्चन है, यूरोपवासियों के लिए किस देश का ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा है? तो तुर्की देश का। आंसर क्या मिल जाएगा? यूरोपवासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? तो आपका हो जाएगा तुर्की। ऑप्शन नंबर आपका बी सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, जर्मनी एवं इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? यूरोप महादेश के अंतर्गत। यहाँ पर आपका आंसर मिलेगा बीस का, बीस का आंसर मिलेगा आपका सी नंबर, इसे आप लोग को याद रखना है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, रूस में जार का अर्थ क्या होता है? देखो रूस में जार का अर्थ होता है रूस का सम्राट, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, ए पश्चिम से दे दिया तो इस क्वेश्चन को काट देना, ठीक है ना, क्योंकि यही क्वेश्चन अभी आगे बताएंगे, उस ऑप्शन में रूस का सम्राट दिया है, इसका आंसर रूस में रूस का सम्राट होगा। क्या होगा? रूस का सम्राट होगा। और एक्चुअली में यही क्वेश्चन आगे है, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना, रूस का सम्राट होगा, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन टाइपिंग गलत हो गया है। अगला क्वेश्चन है, हिंद चीन क्षेत्र में कौन कौन से देश आते हैं? तो बाबू कंबोडिया, वियतनाम, नहीं नहीं कंबोडिया, हाँ कंबोडिया होगा, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका हो ये सी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। ध्यान से ना, ऑप्शन को इधर उधर कर दिया गया ताकि आप लोग भी कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। बाईस का आंसर आपका मिल जाएगा सी नंबर। अब देखिए आपका तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन द्वारा दी गई थी? बारदोली। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बारदोली, सबको याद रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन है, जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? तो सबसे अधिक बाबू होता है तो महानगर में होता है। जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? तो महानगर में होता है, इसे आप लोगों को याद रखना है।
भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। आंसर क्या मिल जाएगा? सी नंबर मिल जाएगा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। इसे आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका छब्बीस नंबर है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? अगर आप सभी विद्यार्थियों को इसका आंसर नहीं याद है तो याद रख लीजिए पश्चिमी क्षेत्र से। कहाँ से भेजे जाते थे? पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। आपका आंसर छब्बीस का डी नंबर मिल जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, वर्ना वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए किस पत्र ने रातों रात ही अपनी भाषा को बदल दिया था? वो है अमृत बाजार पत्रिका। आंसर आपका ये सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा सत्ताईस का। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस का किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? लाहौर अधिवेशन। कहाँ पर? लाहौर अधिवेशन, ठीक है ना, याद रखना ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा क्वेश्चन है, फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी? तो बूर्बो वंश हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सही, सी नंबर नहीं बी नंबर होगा। क्या होगा? बी नंबर आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मेजिनी का संबंध किस संगठन से था? तो कार्बोनेरी संगठन से था। मेजिनी का जो संबंध था वो कार्बोनेरी संगठन से था। आंसर आपका बी नंबर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इकतीस नंबर है कि गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? नाविक था ना। आंसर क्या मिल जाएगा? नाविक था, इसे याद रखना। आपका आंसर डी नंबर मिल, सी नंबर मिल जाएगा, नाविक। अगला क्वेश्चन है, जर्मनी राइन राज्य के निर्माण किसने किया था? तो नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। जर्मनी राइन राज्य के निर्माण किसने किया था? नेपोलियन बोनापार्ट ने। इसका भी आंसर आपका मिल जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है, रक्त और लौह नीति का अवलंबन किस, अवलंबन किस राजनीतिज्ञ ने अपनाया था? तो मेजिनी ने, मेजिनी जिनका जन्म कब हुआ था याद है किसी को? रक्त और लौह नीति का अवलंबन किसने किया था? तो मेजिनी ने किया था, इसे याद रखना है। अगला आपका क्वेश्चन डी नंबर दिया है, बिस्मार्क गलत आंसर दिया है। रक्त और लौह नीति का अवलंबन किसने, अच्छा रक्त और लौह नीति का अवलंबन किसने किया था? बिस्मार्क ने किया था ना बाबू। हाँ बिस्मार्क ही होगा, मेजनी नहीं होगा ना, बिस्मार्क ही नहीं होगा, बिस्मार्क ही ना होगा, देख लीजिए तो बिस्मार्क ही होगा। यहाँ पर आंसर डी दिया है मैंने, थोड़ा सा हमने कंफ्यूज हो गया था। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ था? अठारह सौ इकसठ में हुआ था बाबू। कब हुआ था? अठारह सौ इकसठ में हुआ था, इसे आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रूस में जार का अर्थ क्या होता था? तो यह देखो यहाँ पर रूस का सम्राट दिया, क्या दिया? रूस का सम्राट दिया, ठीक है, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रूस का सम्राट। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स का जन्म कब हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म, जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जर्मनी में हुआ था, लेकिन जर्मनी तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है। देखो इंग्लैंड, जापान और इटली, रूस दिया है, ठीक है, इनमें से ऑप्शन नहीं दिया है, तो आप लोग याद रखना कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, जर्मनी में हुआ था, वो भी कब हुआ था? मई, मई अठारह सौ, मई अठारह सौ अठारह ईस्वी में इनका जन्म जर्मनी में हुआ था। इन्होंने जेनी नामक युवती से, जेनी, जेनी नामक युवती से इन्होंने विवाह किया था। बहुत कम उम्र में ही इन, इन्होंने अपनी शादी जेनी नामक युवती से कर लिया था। तो जर्मनी में इनका जन्म हुआ था, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, समाजवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? तो रूस में हुआ था। आंसर आपका सैंतीस का ए नंबर मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, यूटोपियन समाजवादी कौन नहीं था? वही कार्ल मार्क्स जी नहीं थे, कार्ल मार्क्स जी जिनका जन्म जर्मनी में हुआ था। आंसर अड़तीस का सी नंबर मिल जाएगा। मैं जो बताऊँ उसी को याद रखना, इधर उधर मत याद रखना, क्योंकि टाइपिंग में आ, मतलब टाइपिंग नहीं, क्वेश्चन इधर उधर करने में हो जाता है कभी कभी, ठीक है ना। तो अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? कंबोडिया में स्थित है। अंकोरवाट का मंदिर कहाँ पर स्थित है? कंबोडिया में। डी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चर्चिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? चर्चिस्ट आंदोलन इंग्लैंड में हुआ था। आंसर आपका क्या मिल जाएगा? डी नंबर मिल जाएगा, इसे आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका कि मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता को किस नाम से जाना जाता है? हनोई समझौता। अगर वही कहेगा जेनवा समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, इसे भी याद रखना, उन्नीस सौ चौवन में जबकि जेनवा समझौता हुआ था। अगला हमारा क्वेश्चन है, अगला हमारा क्वेश्चन ध्यान से देखिए, अगला हमारा क्वेश्चन है बयालीस नंबर, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अपनी अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए एक दोषी करार दिया था? तो रसेल होगा। क्या होगा? रसेल होगा बाबू। आप, आपका बयालीस का आंसर ए नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय वहाँ का राष्ट्रपति कौन थे? निक्सन थे ना। वहाँ के राष्ट्रपति कौन थे? अमेरिका के निक्सन थे। आंसर आपका तिरालीस का बी नंबर मिल जाएगा। कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो कोयला तो अनवीकरणीय संसाधन है जी, कोयला तो आपका अनवीकरणीय संसाधन है, ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो पुनः पूर्ति योग्य हो जाए ना, पुनः पूर्ति योग्य हो जाएगा, इसे याद रखना है। भले आंसर इधर उधर दिया है लेकिन कोई बात नहीं, आंसर आपको मैं सटीक बता रहा हूँ, वही याद रखना। तटरेखा से कितनी किलोमीटर दूर अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाते हैं? 200 नैनोमीटर, ठीक है ना, 200 नैनोमीटर याद रखना, आपका आंसर बी नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन, डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध है संसाधन, संसाधन के अनियोजित विदोहन से, अनियोजित विदोहन से, नियोजित नहीं बल्कि अनियोजित, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट जवाब होगा। अगला क्वेश्चन आपका है, समुद्र क्षेत्र में, में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र रा, राष्ट्रीय संपदा है? तो उन्नीस, उन्नीस होना चाहिए, आपका डी नंबर होगा उन्नीस दशमलव दो, डी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को। एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक मई को। अगला क्वेश्चन आपका पचास नंबर, हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन थे? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। सारा क्वेश्चन मैं ही बता दूंगा, तो एक क्वेश्चन आपको अधूरा, मतलब कि एक क्वेश्चन आप नहीं बता सकते हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए पचास का सही उत्तर क्या होगा।